बोचपुरी में पवन सिंग और खेसारी लाल दो ऐसे नाम है जिनके सिंगिंग के बारे में कुछ कहना सुर्य को दिपक दिखाने जैसा होगा लेकिन कुछ दिनों से शोशल मीडिया पर एक बात बड़े ही तेज़े से वाइरल हो रही है कि अक्षर कुमार के अलबम का गाना आया था फिलहाल यानि मैं किसी और का हूँ फिलहाल तो इस गाने को सबसे बहतर किस ने गाया है तो कुछ दिनों पहले पहले ये गाना पवन सिंग ने गाया लोगों ने इस गाने को बहुत पसंद किया ये गाना यूटूब पर जैसे ही पवन सिंग ने एक स्टेश शो के दोरान गाया ये गाना वाइरल हो गया अब इस गाने को खेसारी लाल यादों ने गाया है चे तारिक को ही गाया है और वो भी जैसे ही अपलोड हुआ यूटूब पर बहुत ही तेज वाइरल हुआ ये भी एक स्टेज शो के दौरान ही खेसारी लाल यादों ने गाया है और इस गाने को जैसे ही खेसारी ने गाया लोगों के बीच ये बहस बहुत तेजी से छिड़ गई कि इन दोनों में ये गाना बहतर किसने गाया है पवन के फैंस कहते हैं कि पवन सिंग ने और खेसारी के फैंस कहते हैं खेसारी लाल यादों से बहतर ये गाना किसी दिन नहीं गाया है खैर चाहे जो भी हो लेकिन गाना तो दोनों ने बहतर गाया है लेकिन हम आपको यहां ये बता देते हैं कि खेसारी लाल यादो और पवन सिंग के फैंस के भी छिड़ गई है जंग वैसे भी इन दोनों के फैंस हमेशा आपस में भिड़ते ही रहते हैं लेकिन अब भई रीजन भी है लोग अपने सुपस्टार को दूसरे सुपस्टार से बहतर बता रहे हैं लेकिन हम तो यही कहेंगे आप जाएए इन दोनों का गाना सुन ही इंजॉय कीजिए क्योंकि गाने सुने ही जाते हैं इंजॉयमेंट के लिए भोजपरिजयत की होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्स्राइब करना बिल्कुल लग है